गर्मी का मौसम चल रहा है और कुछ थंडा पीने का काफी मन करता है आज हम बनाएंगे रोज सिरप इसे बनाना काफी इजी है हम इसे रोज शर्बत, रोज मिल, क्या फिर फालोदा भी बना सकते है आप इसे फ्रिज में प्रिजर्व करके रख सकते हो इसका कलर, इसका फ्लेवर, मार्केट में मिलने वाले रोज सिरप से काफी बहतर है तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है मैंने यहाँ पे एक होम ग्रोन गुलाब लिया है अगर आपके पास यह नहीं है तो आप ड्राइड रोज पेटल्स जो मिलते हैं मार्केट में वो भी उसकर सकते हो इसे स्किप करेंगे तो भी चलेगा लेकिन इससे काफी अच्छा फ्लेवर आता है हमें इस रोज को अच्छे से धो लेना है इसके पेटल्स सेपरेट करने है और थोड़ी दिर के लिए पानी में भीगो के रखना है आप इसके पेटल्स को थोड़ा सा क्रश करके रखिए ताकि इसका जो नाच्रल फ्लेवर और कलर है वो पानी में थोड़ा सा एक्स्टाक्ट होके आ जाएगा आदे एग घंटे के बाद आपको इस पानी में थोड़ा सा नाच्रल रोस का कलर दिखेगा अब हम बनाएंगे इसका शुगर सिरफ दो कप पानी बॉइल करना है हमें हमें इसमें डालेंगे चार कप शकर 1-2 का रिशो मेंटेन करना है शबकर डिजॉल्फ हो जाएगी और थोड़ा सा बॉइल आने लगेगा इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हमें वो क्रश किया हुआ रोस का पेटल डालना है इसमें जिस पानी में हमने इसे भिगो के रखा है वो पानी भी हम यूज करेंगे लेटर फीजस में इसे वेस नहीं करना है हमें ये शुगर शिरफ को कंटिनुस्टी स्टर करते रहना है एक पॉइंट आएगा जब आपको इसका पेटल थोड़ा सा ट्रांस्परेंट डिखने हमारा रोज सिरफ काफी थिक हो गया है तो अभी हम इसमें थोड़े से कलर के ड्रॉप्स डालेंगे मैंने रूफजा का कलर लिया हुआ है अगर आपको ये नहीं टालना तो आप इसमें थोड़ा सा बीट रूट का एक्स्ट्रैक डाल सकते हो लेकिन ध्यान रखिए हम इसे डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे दो तीन ड्रॉप्स रोज एसेंस के तो विल्कुल रेडी है हमारा रोज सेरा इसे थोड़े देर के लिए कूल डाउन होने दीजिए और फ्रिज में स्टोर करके रखिए फिर ये वैसे ही थिक हो जाएगा जैसे बांकेट में मि जरू ट्राय कीजिए इसे घर पे रोज मिल्क बनाई है रोज शर्बत बनाई है फालूदा बनाई है इसे वाम मिल्क में भी आप डालके पी सकते हो काफी अच्छा लगेगा आपको उस रेसीपी को जरू ट्राय कीजिए घर पे बनाई है आपका कमेंट सेक्शन में तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को हिट कीजिए